Hello everyone, this is me Ayushi and I welcome you to ScoreShala. हम बजट के कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ रहे थे, जिसके अंडर में हमने एक पार्ट यानी कि बजट रिसीट जो है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। और आज के इस वीडियो में हम जो सेकंड कंपोनेंट है बजट का वो हम डिस्कस करने वाले हैं, which is budget expenditure. अब किसी भी इकोनॉमी का जब बजट बनता है तो वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसका एक पार्ट हमने ऑलरेडी बहुत ही डिटेल फॉर्म में पढ़ लिया है, राइट। कि भाई budget expenditure क्या होता है कि जब भी गवर्नमेंट कोई बजट प्रिपेयर करती है तो उसमें एक एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर यानी कि एक फाइनेंशियल ईयर में कितना खर्चा होने वाला है ये प्रिपेयर पहले से ही हो जाता है, जिसे क्या कहा गया है, budget expenditure. ओके, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और budget expenditure को थोड़ा सा डिटेल में हम समझते हैं। Budget expenditure refers to the estimated expenditure of the government during the fiscal year. एक फिस्कल ईयर में जो भी एक्सपेक्टेड expenditure हो सकता है गवर्नमेंट का, उसको किस में कंसिडर किया है, budget expenditure में उसे कंसिडर किया है। Like budget receipt, budget expenditure of the government is also broadly classified into two. अब जैसे हमने बजट रिसीट जो हमने पढ़ा है उसके अंदर हमने देखा था कि भाई दो तरीके से क्लास, क्लासिफिकेशन हो रखा था उसका, एक था रेवेन्यू रिसीट और दूसरा था कैपिटल रिसीट। वैसे ही जब हम एक्सपेंडिचर की बात कर रहे हैं तो इसमें भी यहाँ पे दो तरीके से क्लासिफिकेशन हो रखा है, एक है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और दूसरा है कैपिटल एक्सपेंडिचर। ओके, अब जो खर्चे हैं यानी कि जो एक्सपेंडिचर है ये भी दो तरीके के हैं। सो, एक है डे टू डे एक्सपेंडिचर और जो दूसरा है हमारा which is capital expenditure, इसमें ज्यादा फोकस किया जाता है डेवलपमेंट पे। ओके, अब यहाँ पे ये माना जाता है कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है इसको हम यहाँ पे as a bad expenditure consider करते हैं और वही जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है इसको कहीं ना कहीं हम एज अ गुड एक्सपेंडिचर हम कंसिडर करते हैं। अब ऐसा क्यों है ये हम समझते हैं। तो हमने जब बजट रिसीट के बारे में पढ़ा था तो हमने उसमें दो चीजों पे बहुत ज्यादा फोकस किया था कि भाई सबसे पहली चीज, ना तो कोई गवर्नमेंट की इसमें लाइबिलिटी जनरेट होती है और ना ही दूसरी चीज जो हमने जिसपे फोकस किया था कि ना ही गवर्नमेंट के एसेट में कोई रिडक्शन होता है। ओके, ये हमने बजट रिसीट में पढ़ा था। और आज का जो हमारा टॉपिक है which is budget expenditure, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, इसमें भी हम इन्हीं चीजों को कंसिडर करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे इन चीजों का थोड़ा सा अलग रोल है। अब जब हम बात करते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की, तो इसको हम बैड एक्सपेंडिचर इसलिए कहते हैं क्योंकि ना तो इसमें कोई लायबिलिटी कम होती है और ना ही एसेट यहाँ पे बढ़ता है, यानी कि ये वो खर्चे हैं जिन खर्चों से भाई खर्चे तो हो रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं लाइबिलिटी बिल्कुल कम नहीं हो रही है और ना ही कोई एसेट में फॉर्मुलेशन हो रहा है। ओके, और वही जब हम बात करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर की, तो इसे गुड एक्सपेंडिचर इसलिए कंसिडर किया गया है क्योंकि इससे दोनों ही ये जो फैक्टर्स हैं वो दोनों पॉजिटिवली वर्क करते हैं कि भाई जो लाइबिलिटीज है वो भी कम होती है और जो असेट्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा जनरेट होते हैं। ठीक है, सो किसी भी इकोनॉमी को एक प्रॉपर तरीके से वर्क करने के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा मेन होती है कि भाई उस इकोनॉमी का जो एक्सपेंडिचर हो, उस इकोनॉमी का जो खर्चा हो वो इस तरीके से हो कि भाई उनके उस इकोनॉमी के जो एसेट्स हैं वो तो डे बाय डे बढ़ते रहें और जो लाइबिलिटीज है वो डे बाय डे कम होती रहे, राइट। सो इसलिए यहाँ पे बैड और गुड एक्सपेंडिचर इसको कंसिडर किया है। अब एक एक करके यहाँ पे इसको हम पढ़ते हैं। सबसे पहला है हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब जैसा कि यहाँ पे हमने ये चीज़ डिस्कस करी कि ये डे टू डे जो एक्सपेंडिचर होते हैं गवर्नमेंट के वो सारे इसके अंडर में आते हैं। इसमें दो चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पे कोई भी एसेट नहीं बनता है, ओके, एसेट यहाँ पे डेवलप नहीं होता है। और दूसरी चीज़ कि यहाँ पे जो लाइबिलिटीज है वो भी बढ़ती हैं। So revenue expenditure of the government is that expenditure which shows the following two characteristics. It does not create any asset for the government. अब यहाँ पे ये गवर्नमेंट के लिए कुछ भी असेट क्रिएट नहीं करता है। For example, expenditure on the government on old age pension या फिर salaries and scholarships are to be treated as a revenue expenditure. अब जैसे किसी की सैलरी हो गई या ओल्ड एज पेंशन हो गई, ये एक खर्चे की तरह ही इसको देखा जाएगा, इससे कोई भी एसेट क्रिएट नहीं होगा because this does not lead to any type of asset formulation. Next is it does not cause any reduction in liability. अब इससे लाइबिलिटी भी कम नहीं होती है, ओके? जैसे कि ये वो खर्चे हैं जिससे लाइबिलिटी आपकी कम नहीं होती है। मान लीजिए किसी गवर्नमेंट ने लोन लिया है, ठीक है, लाइबिलिटी कम होने का मतलब है कि वो लोन पूरा का पूरा हम उसको रीपे कर दें, लेकिन क्योंकि इसमें हम देख रहे हैं कि लाइबिलिटी इसमें कम नहीं होती है, ओके, तो इसका मतलब क्या है कि वो लाइबिलिटी एज इट इज चलती रहती है। इसका मतलब ये है कि आप उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कर रहे हो। So it does not cause any reduction in liability of the government. Expenditure by way of grants to the state government to cope up with natural calamities like floods and earthquake. अब यहाँ पे जैसे एक्सपेंडिचर हुआ है, जैसे कोई नेचुरल कैलेमिटी आ गई तो उस पर जब खर्चा हुआ है, किसी स्टेट ने उस पर जब खर्चा किया है तो उससे क्या हुआ है कि लाइबिलिटीज इसकी और ज़्यादा बढ़ गई है, रिडक्शन नहीं हुआ है। So it does not reduce financial liability of the central government in any manner. So अगर किसी स्टेट में कोई नेचुरल कैलेमिटी आई है तो उससे क्या हुआ है कि उस स्टेट ने जो हमारी सेंट्रल है उनसे फाइनेंशियल हेल्प ली है, तो अब क्या हुआ है कि हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनकी लाइबिलिटी रिड्यूस नहीं हुई है, उनकी लाइबिलिटी और ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। Accordingly this is to be treated as revenue expenditure, इसलिए इसको किस तरीके से ट्रीट किया जाता है, As a revenue expenditure. So यहाँ पे हमने दो चीजों पे फोकस किया है। सबसे पहली चीज कि इसके अंडर में कोई भी असेट फॉर्मुलेट नहीं होता है, और दूसरी चीज कि भाई यहाँ पे जो लाइबिलिटी होती है उसमें भी रिडक्शन नहीं होता है। इसलिए हमने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को बैड एक्सपेंडिचर भी कंसिडर किया है क्योंकि इससे गवर्नमेंट को कोई भी बेनिफिट नहीं होता है। So in short, revenue expenditure refers to estimated expenditure of the government in the fiscal year which does not create asset और causes a reduction in the liability. So ये वो खर्चे होते हैं सरकार के जिससे कि क्या होता है, कोई भी असेट क्रिएट नहीं होता इन खर्चों से। ये जो खर्चे हैं, ये खर्चे करने के बाद में भी कोई असेट क्रिएट नहीं होता है और कोई लाइबिलिटी भी कम नहीं होती है। ओके, असेट और लाइबिलिटी क्या है ये हमने पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से समझ लिया है। सो, अगर आपको असेट और लाइबिलिटी के बीच में अगर कोई भी आपको कंफ्यूजन है तो आप पिछले वीडियोस रेफर कर सकते हैं। Now important items of revenue expenditure in the Indian government budget. अब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की जब हम बात कर रहे हैं तो वो क्या-क्या है ये हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहला है wage bill of the government. अब जो वेजेस होती हैं, जो सैलरीज होती हैं, वो भी इसी का पार्ट होती है, क्योंकि इससे क्या हो रहा है, यही दोनों जो पॉइंट्स हमने पढ़े हैं कि भाई, अ, सबसे पहली चीज कोई भी असेट यहाँ पे क्रिएट नहीं हो रहा है, सैलरीज तो हम दे रहे हैं तो इससे हमारी यानी कि अगर हम गवर्नमेंट हैं तो हमको यहाँ पे कोई फायदा नहीं हो रहा है। दूसरा है इंटरेस्ट पेमेंट। अब इंटरेस्ट पेमेंट, इंटरेस्ट किस पे पे करते हैं, लोन पे पे करते हैं। अगर यहाँ पे क्योंकि लोन रिडक्शन होता तो कहीं ना कहीं लाइबिलिटीज को शो करता कि हमारी लाइबिलिटीज कम हो रही है, लेकिन यहाँ पे लोन रिडक्शन नहीं है, यहाँ पे है इंटरेस्ट पेमेंट कि वो लोन तो है ही है और उस लोन पे इंटरेस्ट भी पे किया जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी में ये चीज किस तरीके से वर्क कर रही है कि लाइबिलिटी तो है ही है, साथ ही में इस पे इंटरेस्ट भी पे करना पड़ रहा है, तो लाइबिलिटी कहीं भी कम नहीं हुई है। ओके, एक्सपेंडिचर ऑन सब्सिडीज और the third one is defence purchase. अब डिफेंस के लिए अगर कोई परचेज, अ, किया है, कोई फाइटर जेट अगर खरीदा है, कोई मिसाइल खरीदी है, तो ये एक तरीके से ऐसा खर्चा है कि भाई ये चीजें एक बार को रखी रहती हैं और इन पे मेंटेनेंस और ज्यादा ही लगता है। ठीक है, सो ये सारे जो खर्चे होते हैं वो किसके अंडर में काउंट होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में ये सारे खर्चे काउंट होते हैं। Alright, now as a matter of convention, all grants given by the center to the state governments and the governments of the union territories are treated. अब देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू जितने भी स्टेट को जो भी ग्रांट्स दिए जाते हैं, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट्स को या जितने भी यूटीज को जो भी ग्रांट्स दिए जाते हैं, वो किस तरीके से ट्रीट किए जाते हैं, as a revenue expenditure, even when some grants may result in the creation of asset. जबकि कुछ ना कुछ ऐसे ग्रांट्स होते हैं जिससे कि असेट फॉर्मुलेट होता है, लेकिन फिर भी इन सारे ही ग्रांट्स को किसके अंडर में रखा जाता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में इन सारे ग्रांट्स को रखा जाता है, जो कि एक सेंट्रल एक स्टेट को देता है।
अब हम दूसरे टाइप का एक्सपेंडिचर यहाँ पे पढ़ते हैं, दैट इज कैपिटल expenditure. अब इसको यहाँ पे अ गुड एक्सपेंडिचर भी कंसिडर किया जाता है। क्यों? अब ऐसा इसलिए है क्योंकि सबसे पहली चीज कि इन खर्चों से एसेट भी फॉर्मुलेट होता है और दूसरी चीज जो लाइबिलिटीज हैं वो भी काफी ज्यादा कम हो जाती हैं। So capital expenditure of the government is that expenditure which shows, which shows the following two characteristics. It creates assets for the government, जैसे कि इक्विटी या फिर शेयर ऑफ द गवर्नमेंट और multinational corporations purchased by the government may be cited as an example. तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है और इन तरीकों से क्या होता है, एसेट क्रिएट होता है। और दूसरा हमारा यहाँ पे पॉइंट है, it causes reduction in liabilities of the government. जो गवर्नमेंट की लाइबिलिटीज है वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पे कम होती हैं। So repayment of loan certainly reduces liability. अब जब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में हम पढ़ रहे थे तो वहां पे एक पॉइंट आया था इंटरेस्ट पेमेंट, और यहाँ पे है रीपेमेंट ऑफ लोन। तो दोनों के बीच में बहुत फर्क है। रीपेमेंट, रीपेमेंट ऑफ लोन का मतलब है कि उस पूरे के पूरे लोन को रीपे कर दिया है, और इंटरेस्ट पेमेंट का क्या मतलब है कि इस ये लोन तो एग्जिस्ट करता ही करता है लेकिन इसके ऊपर इंटरेस्ट भी पे किया जा रहा है। सो, जब इंटरेस्ट पेमेंट की हम बात करते हैं तो वो किसका पार्ट होता है, वो होता है हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का। जब हम रीपेमेंट ऑफ लोन की बात करते हैं तो एक तरीके से ये क्या है कि एक बर्डन कम हो रहा है, यानी कि लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है। सो, ये किसका पार्ट है, ये है कैपिटल एक्सपेंडिचर का पार्ट है। Okay, accordingly this is to be treated as capital expenditure. In short, capital expenditure refers to the estimated expenditure of the government in the fiscal year, which create assets or causes a reduction in the liability. Okay, so I hope कि आपको revenue and capital दोनों ही तरीके के जो expenditures हैं, इन दोनों के बीच का जो difference है वो आपको clear हुआ होगा। Now important items, अब capital expenditure के कौन-कौन से important items हैं? Expenditure on land and building. So कोई जमीन खरीद लिया, कोई बिल्डिंग खरीद ली, तो वो किसके अंडर में कंसिडर होगा? कैपिटल के अंडर में कंसिडर होगा। Expenditure on machinery and equipment, purchase of shares. So एक तरीके का शेयर खरीदना क्या है हमारे लिए, it will work as a asset. Loan by the central government to the state government और स्टेट कॉर्पोरेशन। सो ये भी एक तरीके का क्या है, ये भी एक तरीके के असेट यहाँ पे काउंट होता है। Plan and non plan expenditure, फिर यहाँ पे बात करते हैं plan and non plan expenditure की। सो budget expenditure क्या है? Revenue expenditure plus capital expenditure is also classified as planned and non planned expenditure. अब ये जो रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर है इसको और कि, किस तरीके से क्लासिफाई किया है, planned and non planned expenditure भी इसको क्लासिफाई किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्लान एक्सपेंडिचर क्या है।
So plan expenditure refers to that expenditures which relates to, सबसे पहली चीज, specified plan and program of development. ये डेवलपमेंट के लिए जो भी प्लान्स और प्रोग्राम्स बनते हैं वो इसके अंडर में आते हैं। दूसरी चीज, assistance of the central government to the state government. जो सेंट्रल गवर्नमेंट जिस तरीके से जो असिस्ट करती है स्टेट गवर्नमेंट को, वो भी इसके अंडर में आता है for development. Okay, so it includes both revenue expenditure and capital expenditure. अब इसके अंदर जो कि प्लान्ड एक्सपेंडिचर इसमें दोनों ही आ जाते हैं। कौन कौन से? एक रेवेन्यू और कैपिटल दोनों ही एक्सपेंडिचर इसमें आ जाते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जैसे कि असिस्टेंट टू द स्टेट्स और कैपिटल एक्सपेंडिचर जैसे कि expenditure on the construction of roads. So planned expenditure कौन से होते हैं? वो एक्सपेंडिचर जिसमें दोनों तरीके के एक्सपेंडिचर इंक्लूडेड होते हैं, और यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया है जैसे कि assistant of central to states and दूसरा construction of roads, bridges and hospital. फिर आता है हमारा दूसरे तरीके का expenditure, non plan expenditures. So broadly all expenditure other than plan expenditure, अब प्लान एक्सपेंडिचर के अलावा जितने भी एक्सपेंडिचर्स होते हैं is classified as non plan expenditure. वो किसके अंडर में आते हैं? नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के अंडर में आते हैं। Specifically non plan expenditure relates to expenditure on routine functioning of the government. अब गवर्नमेंट का जो ये रूटीन फंक्शनिंग है, डे टू डे जो, जो भी एक्सपेंडिचर होता है वो इसके अंडर में आता है, और it includes expenditure on such services as law and order, defence and subsidies. So law and order पे जो भी खर्चा होता है या फिर डिफेंस पे जो भी खर्चा होता है, सब्सिडीज पे जो भी खर्चा होता है, वो सारा किसके अंडर में आता है? नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के अंडर में आता है। ओके, सो आई होप कि आपको revenue expenditure and capital expenditure अच्छे से समझ में आया होगा, साथ ही में planned expenditure and non plan expenditure भी आपको क्लियर हुआ होगा। सो दस वी कैन राइट, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, budget expenditure is equals to revenue expenditure plus capital expenditure, या फिर budget expenditure को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, plan expenditure plus non plan expenditure. अब प्लान एक्सपेंडिचर में तो भाई ये दोनों ही चीजें हमारी इंक्लूड हो ही जाती हैं, ठीक है, साथ ही में जो बचे हुए जो, जो भी रिमेनिंग एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो सारे भी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। सो ओवरऑल हमारे पास में क्या आ जाता है? budget expenditure हमारे पास में आ जाता है। ओके, नाउ यहाँ पे एक ओवरऑल स्ट्रक्चर है, इसके अंदर हमने दोनों चीजों को रखा है। एक चीज एक तरफ है हमारे पास में बजट रिसीट और दूसरी है हमारे पास में budget expenditure. बजट पूरा यानी कि बजट इन टोटल, उसके जितने भी कंपोनेंट्स है वो सारे आपको इस चार्ट में देखने को मिलेंगे।
अच्छा, ये वाला जो पार्ट है हमारा, जो हमारा बजट रिसीट का पार्ट है, इसके लिए हमने एक अलग से वीडियो प्रिपेयर किया है। उस वीडियो में हमने एक एक पॉइंट बड़े ही डिटेल में समझा है। तो अगर आपने बजट रिसीट का वीडियो नहीं देखा है, अगर आपको बजट रिसीट में कोई भी प्रॉब्लम है तो उस वीडियो को जरूर कंसिडर कीजिएगा, क्योंकि उसमें हमने एक एक पॉइंट को बड़े ही डिटेल में समझा है। ओके, सो एक बार शॉर्ट में हम वापस से देखते हैं government budget को। सो government budget क्या होता है? ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, एक होता है रिसीट और एक होता है एक्सपेंडिचर। रिसीट की जब हम बात करते हैं तब ये दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक होता है रेवेन्यू और दूसरा होता है कैपिटल। अब रेवेन्यू को भी जब हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो एक होता है टैक्स और दूसरा होता है नॉन टैक्स। ओके, कैपिटल को जब हम डिवाइड करते हैं तो ये तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। सबसे पहला है रिकवरी ऑफ लोन, दूसरा है बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज और थर्ड है अदर रिसीट्स या फिर डिसइन्वेस्टमेंट। सो ये सारा पार्ट काय का है? बजट रिसीट का पार्ट है। फिर आते हैं हम budget expenditure पे। सो, पहले हमारे पास में budget expenditure में क्या चीजें हैं? सबसे पहला है हमारे पास में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, फिर दूसरा है हमारे पास में कैपिटल एक्सपेंडिचर, फिर है हमारे पास में प्लान एक्सपेंडिचर और फिर लास्ट है हमारे पास में नॉन प्लान एक्सपेंडिचर। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर में क्या क्या चीजें आ जाती हैं? वो सारी चीजें जिससे कि असेट्स जनरेट हो और लायबिलिटीज रिड्यूस हो। रेवेन्यू में क्या आ जाता है कि भाई इस रेवेन्यूज में वो सारे एक्सपेंडिचर्स आ जाते हैं जिससे कि क्या होता है, जिससे कि ना ही असेट्स क्रिएट होते हैं ना ही लायबिलिटीज रिड्यूस होती हैं। ओके, तो उनमें से जैसे वेज बिल आ गया, इंटरेस्ट पेमेंट्स आ गया, सब्सिडीज आ गया, डिफेंस परचेजेज आ गया, एटसेट्रा। कैपिटल एक्सपेंडिचर में land and buildings, machinery and equipments, purchase of shares, loans to state governments etcetera. और फिर plan expenditure and non plan expenditure. So ये ओवरऑल आपका चार्ट है, structure of government budget at a glance. Okay, now revenue expenditure minus revenue receipts gives you revenue. So अब हमारे पास में यहाँ पे डिफरेंस के फॉर्म में है, एक तरफ है हमारे पास में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और दूसरी तरफ है हमारे पास में कैपिटल एक्सपेंडिचर। सो डिफरेंस समझते हैं इन दोनों के बीच का। सबसे पहले मीनिंग की हम बात करते हैं। So revenue expenditure does not impact asset liability. Asset liability पे इसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता है। Status of the government, so asset and liabilities are not increased और डिक्रीज। सो यहाँ पे असेट और लायबिलिटीज ना कम होती है ना बढ़ती हैं। वहीं कैपिटल एक्सपेंडिचर की अगर हम बात करें, so it impacts on asset and liability status of the government. Assets तो बढ़ते हैं और लायबिलिटीज कम होती हैं। Okay, revenue expenditure subsidize and law and order. So revenue expenditure जिसके अंडर में हम सब्सिडीज या लॉ एंड ऑर्डर के बारे में पढ़ते हैं, focuses on welfare of people. ये किस पे फोकस करती है? वेलफेयर ऑफ पीपल पे फोकस करती है। It does not directly contribute to GDP growth. ये डायरेक्टली जीडीपी ग्रोथ में कंट्रीब्यूट नहीं करती है।
वहीं हम अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें which is public investment, it focuses on GDP growth. ये जीडीपी ग्रोथ पे फोकस करती है और डायरेक्टली कंट्रीब्यूट करती है जीडीपी की ग्रोथ में। ओके, फिर high revenue expenditure by the government, जितना ज्यादा हाई रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा तो वो किस पे पॉइंट आउट करेगा, पॉवर्टी पे पॉइंट आउट करेगा और साथ ही में इकोनॉमी में जहां पे भी बैकवर्डनेस है उसमें भी पॉइंट आउट करेगा। So high capital expenditure of the government points to lack of private investment. ये कहाँ पे पॉइंट आउट करेगा, लैक ऑफ, जहां पे भी इन्वेस्टमेंट की कमी है वहां पे। फिर उसके साथ उसके बाद में capital expenditure by government is raised when the economy is suffering from deflationary gap. अब कोई भी इकोनॉमी यानी कि कोई भी गवर्नमेंट कैपिटल एक्सपेंडिचर कब बढ़ाती है, जब उस, उनकी इकोनॉमी में डिफ्लेशनरी गैप होता है। ओके, सो आई होप कि आपको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर के बीच का जो ये डिफरेंस है ये आपको क्लियर हुआ होगा। सो, आज के इस वीडियो में हमने एक्सपेंडिचर के बारे में काफी पढ़ा था कि बजट का जो ये कंपोनेंट है, जो सेकंड कंपोनेंट है विच इज एक्सपेंडिचर, इसके अंडर में जितनी भी चीजें आती हैं वो सारी हमने इस वीडियो में कवर करी हैं। ओके, सो आई होप कि ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल लगा होगा। सो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो के नीचे एक बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलना। Okay, so thank you so much. इस वीडियो का जो अगला पोर्शन है वो हम देखने वाले हैं अगले वीडियो में।